Hi everyone, a very warm welcome to all of you. This is Chris here and you're watching Target Board. So my dear students, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर सेवन poetry का। ओके, तो आई थिंक आप लोग को पहले से पता होगा। ओके, दैट मीन्स इसके बारे में आ, महाकवि लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा के बारे में। अब देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे इसलिए इनका नाम लिए इस तरह से क्योंकि ये वाकई में बहुत सारे अच्छे काम किए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त काम किए हैं। तो ये चैप्टर का नाम है the sleeping porter. Okay, sleeping porter मतलब होता है सोता हुआ कूली। स्लीपिंग पॉटर का मतलब क्या होता है? सोता हुआ कूली। ओके, तो याद रखिएगा, ठीक। इनके लेखक कौन है? लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। इनके लेखक कौन है? लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा इनके लेखक हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे अबाउट ऑथर के बारे में। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पिक्चर लगा हुआ है लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा का। ओके, और वाकई में ये बहुत ही अच्छे अच्छे काम किए हैं। ओके, और ये मुख्य रूप से इनका जो जन्म जो हुआ था है ना, वो नेपाल में हुआ था, बिहार से ही सटा हुआ है नेपाल। ओके, ठीक। आई थिंक यदि आपको ये नेपाल के बॉर्डर पे होंगे तो ज़रूर नीचे कमेंट कीजिएगा कि हाँ सर हमारा एरिया जो है मतलब नेपाल से ही सटा हुआ है। ओके, तो चलिए हम लोग समझते हैं एक एक चीज़ को अच्छे तरह से, एक एक चीज़ को, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अबाउट अथर। अथर मीन्स होता है लेखक, राइटर मीन्स भी क्या होता है? लेखक। तो सबसे पहले नाम की बात किया जाए तो लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। नाम क्या है? लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। इसका नाम लक्ष्मी क्यों पड़ा? क्योंकि इनका जन्म जो हुआ था वो लक्ष्मी पूजा के ही दिन हुआ था, ठीक, जिसके कारण इनका नाम क्या पड़ गया था? लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। ओके, अब देखिए यहाँ पे जन्म हुआ था, he is born on the night of Lakshmi Puja. Lakshmi Puja आप समझते होंगे, जिसे हम लोग दीपावली के भी नाम से जानते हैं। इनका जन्म हुआ था लक्ष्मी पूजा को ऑन कितना? तेरह नवंबर 1909 को इनका जन्म हुआ था, वो भी कहाँ पे? काठमांडू में। आज से कुछ साल पहले हमको आई थिंक लगता है 2015 या 16, 15 के लमसम या 16, 16 के लमसम बहुत ही ज़्यादा भूकंप आया था, बहुत ही तीव्र भूकंप आया था। और आप लोग को पता होगा कि कहाँ आया था, नेपाल में। और वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो एरिया जो सबसे ज़्यादा हुआ था, क्षतिग्रस्त हुआ था, वो एरिया कौन था? वो एरिया था, वो एरिया था बिलोंग करता था कहाँ से? काठमांडू से करता था, ठीक। आई होप कि आप लोग को समझ में आया होगा। ओके, चलिए अब नेक्स्ट चीज हम लोग समझते हैं। नेक्स्ट दिया हुआ है he was a Nepali poet, है ना। ये एक क्या थे? नेपाली पोइट थे। ये क्या थे? नेपाली पोइट थे। ओके, और नेपाली आपको बता ही चुके हैं कि नेपाल बिहार से ही लगा हुआ। यदि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा और लाइक तो जरूर कर दीजिएगा यदि अच्छा लगे तो। ओके, आगे बात कर लें तो ये एक प्ले राइट भी करते थे, दैट मीन्स नाटककार जो होते हैं ना, आप समझते होंगे प्ले राइट, ओके। इसके अलावा यदि हम बात करें तो ये एक नोवेलिस्ट भी थे, है ना, और इसके अलावा इसे सम्मानित भी किया गया था, है ना, ठीक, इसे सम्मानित भी किया गया था कब, हाँ नेपाल में, इसे बहुत ही ज्यादा क्या सम्मानित भी किया गया था, है ना, ओके। महाकवि के नाम से इसे क्या किया गया था, सम्मानित किया गया था, ठीक, महाकवि, ओके। चलिए आगे नेक्स्ट हम लोग समझते हैं, यदि हम इनके बारे में बात करें तो ही आगे हम लोग समझते हैं, आगे कहता है he obtained a bachelor of arts degree from the Patna University in 1929, ठीक, यानी उन्नीस सौ उनतीस में, है ना, इसे बैचलर ऑफ आर्ट्स डिग्री मिला था, कहां से, पटना से इसने क्या किया था, प्राप्त किया था, ठीक। ओबीडिएंट मीन्स क्या होगा, ओबीडिएंट, ओबीडिएंट मीन्स क्या होगा, प्राप्त करना, ठीक। तो ये क्या किए थे, प्राप्त किए थे, कहां से, पटना यूनिवर्सिटी से। आई होप कि यहां तक आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, यदि दिक्कत नहीं हुआ होगा तो नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा, ओके। याद रखिएगा इसका मतलब क्या होता है, दैट मीन्स प्राप्त किए थे, ठीक, पर मतलब नहीं होता है डिग्री प्राप्त करना, मतलब नेपाल से जुड़े हुए थे, ये कहाँ आ गए, यहीं पर आ गए, कहाँ आ गए, दैट मीन्स पटना आ गए, ओबीडिएंट किए थे, क्या किए थे, ओबीडिएंट। आगे हम लोग बढ़ते हैं, इन 1948 ही प्रीसाइडेड, ही क्या, presided over the first national poetry festival of Nepal organised by the Nepali Sahitya. मतलब वहां पे नेपाल में जो एक राष्ट्रीय मतलब स्तर पे जो poetry को लेके जो होता है ना, उससे दैट मीन्स याद रखिएगा क्या हम बोल रहे हैं, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अड़तालीस में, दैट मीन्स कब, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद याद रखिएगा, उन्नीस सौ अड़तालीस में ही presided over the first national poetry festival of Nepal, है ना, ऑर्गेनाइज्ड बाय नेपाली साहित्य, यानी नेपाली साहित्य के लिए जो ऑर्गेनाइज्ड किया जा, किया जा रहा था, तो इन्हीं के द्वारा, इन्हीं के सर्वेक्षण में, यानी इन्हीं के दैट मीन्स योगदान से ये सारा चीज हो रहा था। दैट मीन्स कहने का मतलब वहां पे ये क्या किए थे, दैट मीन्स नेपाली साहित्य ऑर्गेनाइज्ड किया जा रहा था, तो इसके द्वारा क्या किया जा रहा था, प्रीसाइडेड किया जा रहा था, क्या किया जा रहा था, प्रीसाइडेड किया जा रहा था। आगे आदि हम बात करें तो he was a mouthpiece of the Nepali Congress, है ना, इसे माउथ पीस ऑफ द क्या कहा जाता है, नेपाली कांग्रेस, यानी दैट मीन्स बहुत सारे ये पत्र लिखे थे, दैट मीन्स क्या किए थे, पत्र लिखे थे, ठीक। आगे बात करें इन नेपाल, नेपाल में इनके घर को, इनके प्रॉपर्टी को और है ना जितने भी आ, सारे चीज थे, तमाम चीज को सरकार के द्वारा क्या किया गया था, कॉन्फिस्केटेड किया गया था। दैट मीन्स कहने का मतलब जब्त कर लिया गया था, किनके द्वारा, वहां के गवर्नमेंट के द्वारा। ये देख सकते हैं, ये पहले उनका घर था, किनका, लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा का, अब ये अभी इस हालात में है, आप देख सकते हैं, ओके, इमेज के माध्यम से।
नेक्स्ट, अब हम लोग यहाँ, यहाँ से हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, पोएम को स्टार्ट करेंगे। बहुत ही सुंदर पोएम है, इसमें चर्चा हुआ है एक पॉटर का। पॉटर बोले तो कूली, कूली हम किसको कहते हैं, जो सामान ढोने वाले होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, पॉटर कहते हैं। जो सामान ढोने वाले होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, पॉटर कहते हैं। तो अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, कहता है कि a 25 kilo load on his back spin double bent. Okay, यहाँ पे ई साइलेंट हो जाता है, क्या होता है, ई साइलेंट। एस्पिन क्या, एस्पिन double, double bent a six, a six mile, है ना, से क्या पढ़ेंगे हम, mile, a six mile climb in the snows of winter, naked bones, skeleton like frail frame, it facing an uphill task, he is challenging the mountain. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इसका हिंदी हम बोलेंगे मील, क्या बोलेंगे, मील। और यदि हम इसे इंग्लिश में बोलेंगे तो क्या पढ़ेंगे, इसे हम, इसे हम पढ़ेंगे एम आई एल ई, है ना, इसे हम क्या पढ़ेंगे, माइल। ओके, तो इसे क्या माइल पढ़ेंगे, और इसे हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, मील। A six mile climb, a six mile climb up in the क्या, स्नोज ऑफ क्या, विंटर। कहते हैं कि 25 किलो, कितना केजी, 25 केजी अपने पीठ पे, कितने केजी याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव पूछेगा, अपने पीठ पे 25 केजी लोड करके 6 मील, याद रखिएगा क्या, 6 माइल या 6 मील, ओके, 6 मील आ, मतलब वजन लोड करके, है ना, 25 केजी, है ना, 6 माइल, है ना, नहीं दैट मीन 6 मील, हिंदी में इसे क्या पढ़ेंगे, mile, climb up in the snows of winter, मतलब कि जाड़े का मौसम था तब पर भी अपने शरीर पे कितना केजी, 25 केजी लोड करके ये क्या कर रहे थे उस विंटर में, है ना, वो भी क्या नेक्ड बाउंस, मतलब कि बेचारा कुछ पहने उन्हें भी नहीं थे शरीर पे, है ना, है ना, नेक्ड थे, है ना, और उनका शरीर जो था, उनका जो शरीर का जो मतलब स्ट्रक्चर था, एक एक स्ट्रक्चर क्या हो रहा था, दिख रहा था। और ये बहुत ही yet facing an uphill task, है ना, ये बहुत ही कठिन मतलब काम था उनके लिए, तब पर भी वो क्या कर रहे थे, चढ़ रहे थे, है ना, तब पर भी वो क्या कर रहे थे, चढ़ रहे थे। ही चैलेंजिंग द माउंटेन, और वो ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि वो किसको, माउंटेन को क्या कर रहा हो, चैलेंज कर रहा हो, क्या कर रहा हो, माउंटेन को चैलेंज कर रहा हो, ऐसा दैट मीन्स कहने का मतलब वो कर रहे थे, मतलब कि 25 केजी उनके शरीर पे लोड था, 25 केजी लोड करके वो क्या कर रहे थे, माउंटेन पे चढ़ रहे थे उस बर्फ मतलब विंटर सीजन में, दैट मीन्स क्या, स्नोज ऑफ विंटर, मतलब जाड़े का मौसम था और उसमें भी क्या बर्फ पड़ रहे थे और वो उस पे चढ़ रहे थे, और मानो वो किसको चैलेंज कर रहा हो, माउंटेन को क्या कर रहा हो, चैलेंज कर रहा हो। He is challenging the mountain, पहाड़ को क्या कर रहा हो, चैलेंज कर रहा हो। ओके, चलिए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं, कहता है He is wearing a black cap, है ना, और यहाँ पे समझ लीजिए ये क्या है, ब्लैक कैप है। क्या है यहाँ पे समझ लीजिए ये क्या है, ब्लैक कैप है, बेचारा ब्लैक कैप पहने हैं, ठीक। तो कहते हैं क्या, he is wearing a black cap, उसने क्या पहना हुआ था, ब्लैक कैप पहना हुआ था, और डट्टी था वो बहुत ही ज्यादा, और स्वेट स्टैंड है ना, his body is an abode of fleas and क्या लाइस। देखिए उनका शरीर जो था, दैट मीन्स क्या होता है कीड़ा मकोड़ा का घर, इसे लाइस मीन्स होता है ढीला, जिसको हम बोलते हैं सर में जो ढीला हो जाता है ना, उसके बारे में है ना। तो इनके शरीर जो थे मतलब, मतलब ढीला का जो है ना मतलब घर बन गया था, है ना। दैट मीन्स कि, अ, मतलब नहीं होता है, मतलब छोटे छोटे जो मतलब ढीला टाइप के होते हैं ना, समझ लीजिए आप लोग, है ना, वो क्या बन चुका था, इनका घर बन चुका था। अवार्ड मीन्स क्या होता है, घर, इनका घर बन चुका था, उनका बॉडी है ना, मतलब छोटे मोटे कीड़े जिसे हम बोलते हैं इंसेक्ट बोलते हैं, उनका क्या ये बन चुका था, घर बन चुका था। और उनके शरीर से जो है ना मतलब क्या बोला जाए अजब का ही क्या स्मेल आता था। और his mind, his mind very dull, उसका जो माइंड था वो बहुत ही ज्यादा क्या हो चुका था, डल था। इसके अलावा although it emits a sulphur like sour smell but what a stout human क्या फिगर। अब देखिए उनका जो शरीर था, उनके शरीर से मतलब कि सल्फर है ना, सल्फर लाइक सोरो स्मेल मतलब ना होता है कि खट्टा टाइप का जो मतलब ना होता है दुर्गंध है ना, जो कि उस तरह का इसके शरीर से दुर्गंध आ रहा था। किसके शरीर से, उस पॉटर के शरीर से, उस कूली के शरीर से। आगे बात करें, like a bird his heart is twittering, उसका जो हृदय जो था, उसका जो दिल जो था, ये जो दिल आप देख रहे हैं उसका हृदय जो था ये बहुत ही ज्यादा मतलब ट्विटरिंग कर रहा था। किसके समान, एक बर्ड के समान। हिज हार्ट इज ट्विटरिंग है ना, his like a bird his heart twittering, उनका जो हार्ट था, जैसे ना चिड़िया चाह चाह आती है एकदम तुरंत तुरंत तुरंत, उसी तरह से इसका हार्ट बीट चल रहा था। इसके अलावा कहते हैं panting he is sweating and out of breath, मतलब सांस को अंदर लेना, सांस को बाहर छोड़ना, मतलब बहुत ही ज्यादा उनका क्या साँसें धड़कन तेज चल रही थी और वो थक गए थे और बैठ गए थे, ठीक। चलिए आप देखिए यहाँ तक हो गया कि मतलब उनके बारे में हम जाने कि एक कूली था जो कि जिसके शरीर पे 25 केजी क्या एक वजन लादा हुआ था, जो कि 6 माइल यानी दैट मीन 6 मील वो दूरी क्या कर रहे थे, मतलब तय कर रहे थे। और ऐसा लग रहा था कि मानो वो किसको चैलेंज कर रहा हो, दैट मीन्स माउंटेन को। और इसके अलावा उनका शरीर जो था एकदम पूरी तरह से एकदम बहुत ही ज़्यादा गंदा शरीर था उनका, कूली का बेचारा का। और उनका शरीर जो था वो घर बन चुका था, लिखा ढीला जिसे हम बोलते हैं, ठीक, उनका है ना, नहीं होता कि मतलब जैसे आप लोग डॉग को देखे होंगे, छोट मतलब जो गांव के कुत्ते होते हैं उसमें देखे होंगे, है ना, ढेर सारा उसमें छोटे छोटे कीड़े हो जाते हैं ना, तो उस तरह से उनका शरीर बन चुका था। लेकिन तब पर भी वो बेचारा अब आगे बढ़ रहा था और उनका जो हार्ट बीट था वो ट्विटरिंग कर रहा था, किसके समान, एक बर्ड के समान।
आगे हम लोग देखते हैं a hut on the cliff. अब देखिए एक घाटी के ही पास है ना, एक घाटी के ही पास उनका एक क्या था, झोपड़ी टाइप का एक क्या था, बेचारा का घर था, है ना। एक उनका सन भी था और जो कि शिवरिंग विथ कोल्ड, जो कि ठंड से कांप रहा था, हुज ऑफ हंगर, जो कि बहुत ही ज्यादा भूखे थे, और उसकी माँ जो थी वो सर्च कर रही थी, ढूंढ रही थी नेटल्स एंड विंस, मतलब कि जो लताएं टाइप के होते हैं, ये समझ लीजिए ये नेटल्स हैं और ये विंस समझ लीजिए, ठीक। तो ये ढूंढ रहे थे, सर्चिंग कर रहे थे ताकि उसको किसी तरह से पका के वो अपने बेटे को क्या करते, खिलाते, ओके। वैसे विंस का मतलब होता है अंगूर के लताएं, है ना, लेकिन यहाँ पे समझिए कोई भी लताएं उसे मिल जाता तो कोई दिक्कत नहीं था, है ना। वो सर्चिंग कर रहे थे अपने बेटे को भूख से बचाने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इमेज के माध्यम से ये क्या है, क्लिफ है, ये क्या है, घाटी है, ओके। और यहाँ पे ये सर्च कर रहे थे वहीं पे कि कुछ खाने के लिए मिल जाए, लेकिन उनका बेटा ठंड से कांप रहा था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं beneath this hero of the mountain, और उस माउंटेन के जो हीरो थे कौन थे, यही कूली। उस माउंटेन के जो क्या हीरो थे, उस माउंटेन के जो क्या थे, हीरो थे, है ना। उनके बारे में ये कह रहे हैं कि वो वहाँ के जो हीरो थे वो हीरो आ रहे थे, क्या कर रहे थे, वो हीरो आ रहे थे। द प्राउड कंक्योर और of nature are the snow clad peaks above, मतलब कि वो वहां पे आ रहे थे और प्रकृति के द्वारा जो मतलब चैलेंजिंग उनके पास था उसे वो चैलेंज करते हुए वो एकदम बढ़ रहे थे, ठीक। आगे हम लोग बढ़ते हैं। Only the star studded lid of night in this night the potter is in deep slumber ringing over the rich kingdom of क्या, स्लीप। यहाँ पे देखे कि वो मतलब वहाँ के जो हीरो थे, that means उस क्लिप के जो हीरो थे, हीरो मतलब कौन, पॉटर जो थे, वो आ रहे थे अपने पत्नी के पास और बच्चे के पास। वहाँ पे पहुँचते हैं और वहाँ पे रुकते हैं। रुकने के बाद कहते हैं कि उतनी ठंड होने के बाद, उतनी ठंड होने के बावजूद भी वो रात में जो है, रात में वो पॉटर जो है एकदम गहरी स्लम्बर, मतलब बहुत ही गहरी नींद में रहते हैं, है ना। और ऐसा लगता है कि जैसे मानो कि वो वहाँ का क्या हो, राजा हो, ऐसे वो सोता है एकदम पूरा गहरी नींद में। कहाँ पे, तो उसी क्लिप पे, उसी घाटी पे। ये थे क्या, दैट मीन्स, uh, आपके पोयम। आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे। सिंपली इसमें समझिए कि जो जो मैन चर्चा हुआ है हम चर्चा कर देते हैं। मुख्य रूप से 25 केजी का ये लोड करके बेचारा चलते हैं। उसके बाद जो है 6 मील इनका क्या है, दूरी है, दूरी तय करते हैं। इसके अलावा बेचारा का ऐसा हालत खराब है कि मतलब का शरीर जो है घर बन चुका था, जू और ढीले वगैरह सबका। और इसके अलावा वो क्या कर रहे थे, माउंटेन को चैलेंज कर रहे थे, ठीक। और इनकी पत्नी जो थी वो घाटी पे रहते थे, ये भी घाटी पे रहते थे। उनके बेटे भूख से बहुत ही ज़्यादा भूखे थे और ठंड के कारण कांप रहे थे, लेकिन उसकी माँ जो थी नेटल्स विंस को सर्च कर रही थी कि मिल जाए तो उसे हम क्या खिलाएंगे। और उसी समय वहाँ के जो हीरो हैं दैट मीन्स पॉटर, वहाँ आते हैं और वहाँ पे रुकते रुकते हैं, क्या मतलब घर है तो वहाँ पे रहेंगे ही, ठीक। रहने के बाद जो है फिर वहीं पे वो सोते हैं और ऐसे वो सोते हैं जैसे मानिए वहाँ को क्या हो, किंगडम हो, ओके।
ये थे क्या पोएम। अब चलिए हम लोग क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। ओके, शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही आसान है। कह रहा है how much load does the potter have on his back, अपने शरीर पे वो कितने वजन लोड किए थे? तो हम बताए ही थे, the potter on his back 25 kilo, कितने? 25 केजी अपने ये सर पे, दैट मीन्स कहने का मतलब अपने पीठ पे ये लोड करके चल रहे थे। What distance does the potter cover in the snows of winter, winter के सीजन में पॉटर जो है कितने डिस्टेंस दूरी करते थे वो बर्फ से, है ना? तो द potter covers 6 mile, यानी that mean 6 miles distance snow of क्या? विंटर। ओके, क्या? 6 माइल वो क्या करते थे, दैट मीन्स कवर करते थे। आगे कह रहा हूँ is challenging the mountain, mountain को चैलेंज कौन कर रहे थे? तो the potter is challenging the mountain. Potter जो थे चैलेंज कर रहे थे किसको? माउंटेन को। ओके, आई होप कि आप लोग समझ में आ गया होगा। ठीक, आगे हम लोग बढ़ते हैं। ये बार बार जो है वायर नीचे चला जाता है, ठीक। चलिए अब ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। What type of cap is he wearing, किस तरह के वो कैप पहने थे? तो he is wearing a dirty black cap. वो किस तरह के कैप पहने हुए थे? डर्टी ब्लैक कैप पहने हुए थे। What type of smell does the potter emit, उनके शरीर से कैसा स्मेल आ रहा था? The potter smell से सल्फर लाइक सोरो स्मेल, उसके शरीर से इस तरह का दुर्गंध आ रहा था। आगे चलते हैं, कहता है what is there on the cliff, cliff के बारे में बोलते हैं, है ना। क्लिफ, क्लिफ जो थे, क्लिफ पे क्या थे? तो देयर इज ए, है ना, देयर इज ए हट होगा, यहाँ पे ए होगा, there is a hut on the क्या क्लिफ, उस घाटी पे, उस घाटी पे क्या था? हट था, झोपड़ी था, घर था। आगे हम लोग बोल बढ़ते हैं, what is the mother searching, उनकी माँ जो थी वो क्या चीज सर्च कर रही थी? तो the mother is searching for nettles and vines, उसकी माँ जो थी सर्च कर रही थी नेटल्स और विंस को। Who is the hero of the mountain, तो the potter is the hero of the क्या माउंटेन। सारा चीज हम आपको बता दिए हैं, ए टू जेड समझा दिए अच्छे ढंग से, ठीक, और आप समझ भी गए होंगे। What is mean by lead of night, इसका मतलब होता है it means that sky is covered with stars, ऐसा आकाश जिसमें बहुत सारे क्या हो, तारे हो, उसे हम लीड ऑफ क्या कहते हैं, नाइट कहते हैं। ओके, आगे कहता है who is ringing over the rich kingdom of sleep, तो कौन थे? तो the potter is ringing over the rich kingdom of क्या, स्लीप। ओके, पॉटर थे जो कि एकदम ऐसा लग रहा था जैसे सोने का क्या हो, राजा हो। ओके, ये थे क्या, दैट मीन्स आपके लाइन एक्सप्लेनेशन और शॉर्ट क्वेश्चन।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में that means most VVI objective को लेके। यदि इसके पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए Target Board को, और यदि वीडियो अच्छा लगे तो नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा। और हम लोग का जो टारगेट है कि 5 सितंबर तक हाफ मिलियन क्रॉस करने का, वो भी क्या हो जाए, पूरा हो जाए। यदि आप सपोर्ट कीजिएगा तो ज़रूर हो जाएगा। और इसके साथ ही साथ आप लोग krish sir सर्च करके, क्या krish sir सर्च करके क्रिस जीनियस क्लासेस को स्पोकन प्लस वोकेबलरी और ग्रामर के लिए क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो नीचे कमेंट कीजिएगा। ओके, और क्रिस जीनियस क्लासेस पे आपको ऑफलाइन के जितने भी स्टूडेंट है उससे भी मिलने का आपको क्या मिलेगा, मौका मिलेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। सो तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।